Hello everyone, this is Aashish Jain. In this video lecture, we will see how to create nested table. देखिए नेस्टेड टेबल का मतलब क्या होता है बेसिकली कि एक टेबल फॉर्म हमें बनाना, एक टेबल बनाना, एक टेबल के अंदर दूसरी टेबल बनाना, उसको बोलते हैं हम नेस्टेड टेबल। ठीक है, तो पहले हम एक बार देख लेते हैं कि आउटपुट की हम क्या बनाने जा रहे हैं, उसके बाद हम उसके इनपुट देना शुरू करेंगे। तो देखिए ये है हम एग्जाम्पल जो हम करने जा रहे हैं। जैसे देख सकते हो हमने लास्ट वीडियो लेक्चर में टेबल बनाना सीखा था, तो आई होप आप टेबल तो बना सके होंगे, बट हम देखेंगे, देखिए देखिए जैसे ये नेस्टेड टेबल मीन्स एक ऑलरेडी एक टेबल है, उसके अंदर हमें एक और टेबल क्रिएट करनी है, तो वो कैसे करते हैं वो हम आज देखेंगे। स्टार्ट करते देखिए, फर्स्ट वन इज हम HTML tag open करते हैं, then head to give a title, title दे देते हैं nested table, then first close title tag and then close head tag. Now let's start with the body. Body देखिए हम क्या करें, हम टेबल बनाने जाएं तो क्या करते हैं, हम टेबल बॉर्डर, टेबल ओपन करेंगे, उसके बाद देखिए टेबल बॉर्डर, सपोज हम कुछ बनाते हैं इक्वल टू सपोज 10, बॉर्डर कलर देखिए यहाँ पर क्या कितना क्या दिया हुआ है, यहाँ पर लाइम कलर है, तो हम एस डी लिख देते हैं border colour equal to lime, and table देखिए सेंटर में थी तो अलाइन इक्वल टू सेंटर, तो हमने ये टेबल का टैग दे दिया है। देन टेबल की एक हेडिंग है, यहाँ पर देखिए क्या लिखा है टेबल एट्रीब्यूट्स, तो हम टेबल की हेडिंग कैसे डालते हैं यहाँ पर हम with the help of caption tag, caption table attributes, close this tag. अब इसके बाद हम टेबल बनाना शुरू कर रहे हैं, तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट क्या हम रो बनाएंगे, तो start with the table row, and table row में यहाँ पर क्या है, टेबल की हेडिंग है, that means colour and alignment. So start with table row, that is T R, then T H, T H table heading देखिए यहाँ पर, देखिए टेबल हेडिंग देखिए यहाँ पर कितने कॉलम को कवर कर रहा है, 1 2 एंड 3। और जब कोई भी पर्टिकुलर कोई अगर सेल अगर कॉलम को कवर कर रहा है तो हम उसके लिए कौन सा टैग देते हैं, दैट इज कॉल स्पैन। तो यहाँ लिखेंगे T H that is col span equal to three, col span equal to three and then heading का नाम क्या है, colour and alignment, and then close table head and then close table row, that is tr tag. Now let's give another tr. यहाँ पर ध्यान देखिए, यहाँ पर टी आर के बाद देखिए यहाँ पर फर्स्ट सेल को क्या देते हैं हम, T D, it is table data, तो टी डी लिखेंगे और फिर यहाँ पर जैसे यहाँ लिख सकते हैं टी डी, ठीक है। मान लीजिए मैं इसको, मान लीजिए मैं इसको ग्रीन कलर देना चाह रहा हूँ इस पूरे सेल को, तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, T D B G colour, B G colour equal to green, close and date, उसमें क्या लिखा हुआ है टेबल डेटा में अंदर सेल में क्या लिखा हुआ है, green, and then close T D, ठीक है। अभी हमें टेबल रो क्लोज नहीं करना because अभी हम इसी रो में अभी और भी हम टेबल डेटा हम ऐड ऑन करेंगे। तो हमारा फर्स्ट ये कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर ये क्या है, एक पिक्चर, एक इमेज क्रिएट की हुई है, ठीक है। तो क्या देखेंगे यहाँ, यहाँ पर देखिए, अब आपको एक चीज़ और यहाँ पर देखना पड़ेगा, जैसे कि हमने टेबल हेडिंग में हमने लिखा था कॉल स्पैन, क्यों? क्योंकि वो हेडिंग जो है तीन कॉलम को कवर कर रहा था। अब ऐसे देखिए ये जो पर्टिकुलर सेल है बेसिकली तीन रो को, तीन रो को कवर कर रहा है। तो यहाँ पर लिखेंगे, ओपन करेंगे टी डी और फिर लिखेंगे row span equal to three. Three क्यों? देखिए यहाँ पर एक दो तीन, तीन रो को वो कवर कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए T D row span equal to three, row span equal to three. अब उसके बाद हमें एक इमेज जो है इंसर्ट करनी है, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या देते हैं, I M G source that is S R C equal to inverted commas में देखिए मैं ये वाली इमेज जो है मैं इंसर्ट कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिए राइट क्लिक करेंगे हम, प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे, यहाँ पर जो फाइल का नाम है that is location, let's copy this and मेरे जो टाइप ऑफ फाइल वो क्या है जेपीजी। तो यहाँ पर मैं इसको कंट्रोल पर सी करके कॉपी कर दूंगा ठीक है। और फिर इस फाइल का जो नाम है वो क्या है, कॉमर्स। फाइल का नाम क्या है, कॉमर्स। फॉर्मेट क्या है, dot J P G inverted comma close, then close this tag and then close T D tag, ठीक है। ये भी हमारा हो गया है। Then ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब नेक्स्ट आपका T D that is orange, ये भी आपका देखिए ऑरेंज आपका बैकग्राउंड कलर है, तो यहाँ पर भी देखिए वैसे ही करेंगे, T D, T D B G colour equal to orange and then data में क्या लिखा हुआ है, orange, then close T D, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए हमारे फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई, तो टी आर को भी क्लोज कर देते हैं। अब टी आर क्लोज, नेक्स्ट में जाएंगे, टी आर ओपन करेंगे, टी डी ओपन करेंगे। देखिए यहाँ पर टी डी में क्या लिखा हुआ है पहले देखो, देख लेते हैं। यहाँ लिखा है ब्लू, तो हम इसको भी B G colour equal to blue and then नाम देते हैं blue. Now close first T D. तो देखिए हमने यहाँ पर फर्स्ट जो है ब्लू ये वाला कवर कर लिया है। अब हमें देखिए दोबारा फिर से ये सेल जो है क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है, because, uh, already हमने जो है टी डी जो हमने लास्ट, uh, रो में हमने टी डी करके रो, uh, रो स्पैन करके कवर कर लिया था। सो हम डायरेक्टली यहाँ से अब यहाँ पर जंप करेंगे, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर हमने ये फर्स्ट कर दिया है। अब हम दोबारा करेंगे टी डी। अब यहाँ पर देखिए नेक्स्ट जो आपका क्या है वो ग्रे कलर में है, तो इसी को करेंगे T D B G colour, B G colour equal to grey and then put a data cell में हम क्या लिख रहे हैं, इनपुट क्या लिख रहे हैं यहाँ पर हम grey, then close T D and then close T R क्योंकि रो फिनिश हो चुकी है हमारी। Now start another table row and T D, T D यहाँ पर क्या लिखा हुआ देखिए, ये हमें लिखा है ए बी सी। अब ए बी सी यहाँ पर जो इनपुट है यानी कि जो डेटा में जो भी कंटेंट लिखा हुआ है क्या लिखा है, ए बी सी लिखा है। और आप देख सकते हो ये यहाँ टूवर्ड्स the right side में लिखा हुआ है, तो हमें ये भी हम ऐसे यहाँ पर करेंगे। कैसे करेंगे देखिए, T D align equal to right, T D align equal to right, ठीक है। और फिर कंटेंट के यहाँ पर A B C then close T D, that's it.
ठीक है, अब ये तो हमारा ऑलरेडी हो चुका है। अब यहाँ पर आएँगे, अब हम आएँगे अब Nested Table की तरफ। तो देखिए इसको बहुत ध्यान से देखिएगा, पहले आप टेबल को ध्यान से देखिएगा लिखा हुआ है एक टेबल जो है हमारी दो कॉलम और दो रो की एक टेबल क्रिएट हुई है। ठीक है, तो उसको देखिए कैसे करेंगे। अब हम पहले तो हम टीडी करेंगे क्योंकि इसी टीडी में जो है वो टेबल है, तो टीडी अब जैसे हम टेबल क्रिएट कर देते हैं वहीं से स्टार्ट करेंगे। आप समझिए हम यहाँ से जब हम नई टेबल बनाना शुरू कर रहे हैं तो वैसे करेंगे। देखिए टेबल बॉर्डर, बॉर्डर था वहाँ पर, जैसे table border equal to eight, ठीक है, enter T R first row, then T D, T D में देखिए वहाँ पर क्या लिखा हुआ था, आप देखिए देखिए टी डी में वहाँ पर क्या लिखा था, that is nested, nested, then close T D, और एक और टी डी था वहाँ पर, उस पर क्या लिखा था, table and close T D. ठीक है, ये हमने लिख दिया। अब हम इसकी, इसकी, इस टेबल की रो को फिनिश करेंगे, तो यहाँ पर लिखेंगे टी आर क्लोज कर देंगे, then open another T R, then open T D, वहाँ पे लिखा है one, close T D, then open another T D, two, close T D. देखिए हमने यहाँ तक कर लिया है। अच्छा, अभी हमें टेबल रो भी जो है करनी है। अब, अब हमें इस टेबल को, इस टेबल को क्लोज करना है। ठीक है, इस टेबल को क्लोज करना है, तो लिखेंगे टेबल क्लोज कर लिया। टेबल क्लोज करने के बाद देखिए अभी हमारा जो टेबल है, टेबल तो ख़त्म कर दिया, बट वो डेटा सेल जो ओपन था वो अभी भी ओपन है। ये देखिए यहाँ पर जो हमने टीडी, जो टेबल क्रिएट करने से टीडी ओपन था उसको भी क्लोज करना है, तो ये टीडी क्लोज करते हैं। ठीक है, टीडी क्लोज हो गया। टीडी क्लोज करने के बाद ध्यान से देखिए यहाँ पर हमें आपको ये टीडी क्लोज कर दिया, उसके बाद देखिए हम ये पूरी रो को ख़त्म करना है, हमें क्लोज करना है, तो अब टी आर क्लोज करेंगे। टी आर क्लोज करने के बाद फाइनल जो टेबल है, बड़ी टेबल है, उसको क्लोज करेंगे। ठीक है, देन उसके बाद हम बॉडी ओपन थी उसको करेंगे close and then H T M L, that's it. Now press Ctrl plus S. Let's give nested dot H T M L, all types, save as all types, all files, save. Now let's check, uh, its output.
See this is the output. तो देखिए हमने यहाँ पर माइनर चेंजेस किए थे, एक तो हमने ग्रीन यहाँ पर कलर पुट कर दिया था, ये देखिए Nested Table क्रिएट हो गई है। So this is the way of creating a table in another table inside the table, ठीक है। सो इसमें हमने दोनों चीज़ देख ली कि कैसे हम रो स्पेन और कॉलम स्पेन कैसे यूज़ करते हैं और फिर Nested Table कैसे यूज़ करते हैं, प्लस हमने इमेज भी देख लिया कैसे इमेज हम जो है इंसर्ट करते हैं। I hope you understood very well. Thank you.